नवाश्चार दोस्तों, डीट है आज की 22 जुलाई 2021 और स्वागत है आपका एक्टोयल डिसकेशन में आज तीन इशूस हम डिसकेश करेंगे सबसे पहले, क्या इंडिया को तालिबान के साथ एंगीज करना चाहिए हाला कि देखो इस थीम से समदित हमने काफी डिसकेशन पहले भी की है लेकिन आज के इस आर्टिकल से थोड़ी और ज्यादा क्लारिटी आएगी पॉइंट्स अच्छे हैं इस आर्टिकल में नेक्स्ट आर्टिकल हम हिंदू का ही डिसकेश करेंगे ओपेक और ओपेक प्लस से समदित तीसरा आर्टिकल हम इंडियन एक्सप्रेस का डिसकेश करेंगे एर्थिकल प्रिंसपल्स फोर जुडिशरी से समदित इससे पहले कि हम डिसकेशन स्टार्ट करें देखो अपनी ओनलियाज कम्यूटी के एक मेंबर है जो 2019 के बैच के IPS है तो वो आप से एक सजेशन चाहते हैं उनकी परधामंतरी के साथ मीटिंग है तो वो सजेशन ये चाहते हैं कि परधामंतरी से कोशन पूछने का मोका मिलेगा तो क्या कोशन पूछा जा सकता है अगर कोशन पुलीसिंग से समदित हो तो और भी जादा अच्छा है otherwise कोई जनरल कोशन भी पूछना हो तो क्या पूछा जा सकता है तो आप कोमेंट बोक्स में अपने सजेशन दे सकते हैं आपको भी कोशन पूछना ही पड़ेगा आपकी भी मीटिंग होगी प्रधामंतरी से लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा देखो आप किसी को पसंद करते हो ना पसंद करते हो लेकिन कोमेंट्स में वो चीज नहीं दिखनी चाहिए आपको प्रधामंतरी की पोश्ट से कोशन पूछना है तो सेंसिबल कोशन आपके पास अगर कोई सजेशन है किसके दोरा लिखा गया है ये आपकल हैपिमिन जैकब के दोरा और हम ये सारे के सारे जो ऐस्पेक्ट्स हैं वो सामिल करेंगे इस आपकल की डिसक्रसन में देखो शुरूबात में आपकल में कहा जाता है जैसे जैसे तालीबान अफगानिस्तान में और जादा डिस्टिक्स में कबज़ा करता जा रहा है इंडिया ने अपनी परजेंस को अफगानिस्तान में काम कर दिया है कैसे इंडिया का कॉंसलेट था कंधार में और इंडिया का एक कॉंसलेट था हिरात में भी लेकिन इन दोनों consulates के operations को इंडिया ने temporary रूप से suspend कर दिया है और यहाँ पर इंडिया के जो officials तेनाथ थे जैसे diplomates और ITBP के जवान उनको evacuate कर लिया गया है इंडिया के द्वारा क्योंकि यहाँ पर इन cities में जल्द हित तालिबान के कबजा होने का डर है वैसे काबूल में इंडिया की embassy अभी भी active है मजारे शरीफ में इंडिया का जो consulate office है वो अभी भी active है तो writer यह कहना चाहते हैं देखो जिस हिसाम से इंडिया अपने officials को evacuate कर रहा है इससे यह लगता है कि पिछले 20 सालों में सिरफ अफगानिस्तान की government को sport करना अफगानिस्तान की government से सम्मन्द रखना यह साइद इंडिया की गलती थी क्योंकि अब इंडिया की 3 billion dollars से ज़्यादा की investment है अफगानिस्तान में उनको नुक्सान पुंचाने जाने का डर है अगर तालिबान सत्ता में आ गया और अगर तालिबान सत्ता में आ गया तो डर ओर भी है जैसे पाकिस्तान का influence जो है अफगानिस्तान के ऊपर काफी ज़्यादा बढ़ जाएगा और अफगानिस्तान के issue पर इंडिया का रोल पूरी तरह से खतम हो जाएगा क्योंकि तालिबान के अभी तक इंडिया से कोई समद नहीं है वैसे देखो कुछ दिनों पहले ये खबर निकल के आई कि भारत के विदेश मंतरी ने कतर में तालिबान के रिपरजेंटेटिव से मुलाखाप की और इंडिरेक्ली भारत सरकार ने इसकी पुष्टी भी की फोरण मिनिस्टरी ने अपने एक स्टेटमेंट में कहा कि अफगानिस्तान में सभी स्टेक होलडर्स से इंडिया टच में है लेकिन देखो खुल के इंडिया अभी भी तालिबान के साथ एंगेज नहीं कर रहा है इंडिया की फोरण मिनिस्टरी ये चाहती है तालिबान के साथ एंगेजमेंट हो तो धीरे धीरे हो खुल के ना हो क्योंकि पांश्ट में इंडिया की ये पोलसी रही है कि हम militant organizations के साथ किसी परकार का कोई भी समंद नहीं रखेंगे और तालिबान को इंडिया एक militant organization मानता है तो कैसे तालिबान के साथ इंडिया समंद रख सकता है अब देखो पहले तो हम उन points को discuss करते हैं जिनकी वज़े से अभी फिलाल भारत सरकार तालिबान के साथ धीरे ध खुल के नहीं engage करना चाहती है पहला point यह है अगर भारत सरकार अभी तालिबान के साथ engage करती है इनके साथ बाचित करती हैं समंद मजबूत करती हैं तो अफगान सरकार को बुरा लगेगा अभी अफगानिस्तान के जो रश्ट्रपती हैं असरफ गनी उनके इंडिया के इंडिया को दोस्त मानती हैं, अगर इंडिया तालिबान के साथ एंगेजमेंट तेज कर देता हैं, तो अफगान सरकार को बुरा लगेगा, वो चाइना की तरफ ज्यादा जुक जाएंगे, या फिर संगही कोपरेशन और्गनेजिशन की तरफ ज्यादा जुक जाएंगे अगर हम तालिबान के साथ एंगेजमेंट बढ़ाएंगे, पता लगे ना तालिबान हाथ लगे और अफगान सरकार भी हाथ से निकल जाए, तो कम से कम एक पक्सी हाथ में है, वही सही है as compared to दो पक्सी जो अभी जाडियों में हैं, नेस्ट पॉइंट, देखो तालिबान अब पहले जैसी एकजूट और्गनाइजिसन नहीं है, तालिबान के अंदर काफी सारे फैक्शन्स हैं, काफी सारे लीडर्स हैं, तो ये एक संकट है कि तालिबान के साथ अगर बात भी की जाए, तो किस से बात की जाए, पता लगे, कतर में जो तालिबान के तरफ से इनके साथ ही बात कर ली जाए नेक्स्ट पॉंट जो इंडिया का इश्यू है देखो वैसे कुछ एक्सपर्ट्स बोल रही है तालीबान चेंज हो चुका है यह तालीबान 2.0 है लेकिन ऐसा कोई एविडेंस अभी सामने नहीं आया है मतलब पुक्ता एविडेंस अभी नहीं सामने आये हैं जिसके बेस पर यह कहा जासके कि हाँ अब तालीबान चेंज हो चुका है नेक्स्ट पॉंट अभी देखो इंडिया को तालीबान की रियल इंटेंशन्स के बारे में भी नहीं पता अगर काबूल पर काबिज हो गया तालीबान तो इसकी एप्रोच क्या होग इंडिया को लेके और सबसे लाश्ट में पॉइंट आता है पाकिस्तान फैक्टर अगर देखो इंडिया तालीबान के साथ अपनी एंगेजमेंट इंक्रीज करता है तो फिर कस्मीर में पाकिस्तान भी टार गूप्स के साथ अपनी एंगेजमेंट इंक्रीज कर सकता है और इससे terrorism जो है वो कस्मीर में increase हो सकता है तो ये वो factors हैं जिसके base पे कहा जाता है कि इंडिया को तालिबान के साथ अभी अपनी engagement को slow रखना चाहिए एकदम से तालिबान के साथ समंदों को मजबूत नहीं करना चाहिए लेकिन इन points के जबाब में writer अपना viewpoint रखते हैं writer कहते हैं देखो एक बात तो साफ है जिस तेजी से तालिबान अफगानिस्तान की territory पर कब्ज़क करता जा रहा है जो भी political system बनेगा माली जिये peace भी established हो जाती है तो भी तालिबान अफगानिस्तान government का part होगा और peace नहीं भी establish होती है तो भी तालिबान के हाथ में अच्छे खासी territory रहेगी और जल्द ही वो अफगानिस्तान की सत्ता पर भी काबिज हो सकता है future में क्या होगा पता नहीं लेकिन संभावना ये है कि काबूल पर भी कबजा किया जा सकता है तालिबान के द्वरा तो तालिबान का आना अब एक reality है इंडिया इससे दूर नहीं भाग सकता देखो 1996 से लेके 2001 के बीच जब तालिबान का rule था तो उस समय तो कम ही देशों की सरकारों ने तालिबान को recognize किया था लेकिन आज तो कई सारे major countries हैं जो तालिबान को recognize कर रहे हैं तालिबान से बात कर रहे हैं तो इंडिया को भी पीछे नहीं छूटना चाहिए इंडिया को reality सविकार करनी चाहिए दूसरा तालिबान के साथ engagement पाकिस्तान को counter करने के लिए जरूरी है देखो बेसक तालिबान को sport किया गया है पाकिस्तान के द्वारा बहुत ज़्यादा लेकिन एक point जो हमने बार-बार ये discuss किया है कि तालिबान अगर सत्ता में आ जाती हैं तो कोई जरूरी नहीं तालिबान पाकिस्तान के इशारों पर काम करेगी आज पाकिस्तान आज तालिबान जो है वो पहले के अपिक्साकर्द ज़्यादा चलाक है तालिबान को international exposure है दूसरे देशों में जाके वो negotiate कर रही है अलग-अलग देशों के representatives के साथ वो बड़े-बड़े TV channels पे आ रही है तो वो पहले से ज़्यादा चलाक है और पाकिस्तान इसको लेके काफी ज़्यादा insecure है पाकिस्तान के news papers अगर आप पढ़ोगे तो आपको ये जानने को मिलेगा पाकिस्तान को भी डर लग रहा है कि कहीं तालिबान को sport करके गलती तो ना कर दी मतलब ऐसा तो नहीं कि कहीं तालिबान के आने से पाकिस्तान को नुक्सान काफी ज़्यादा हो जाए refugees काफी ज़्यादा आ जाए पाकिस्तान में डूरेड लाइन को लेके तालिबान का stand और ज़्यादा aggressive हो जाए पाकिस्तान में भी terrorism और ज़्यादा बढ़ जाए तालिबान के थुरू तो इन सब चीजों का पाकिस्तान को भी डर लग रहा है नेस्ट पॉइंट देखो इंडिया ने 3 बिलियन डॉलर्स से ज़्यादा का जो इंफास्ट्रक्चर क्रियेट किया है अफगानिस्तान में क्या ये छोडने के लिए है नहीं ना इंडिया ने बहुत बढ़िया इंफास्ट्रक्चर क्रियेट किया है जैसे जारांज डेलाराम हाईवे प्रोजेक्ट है सल्वा डैम है उजबेकिस्तान के बोडर से काबूल तक ट्रांसमिशन लाइन्स हाती है बहुत सारे स्कूल्स है तो ये इंफास्ट्रक्चर इंडिया छोड़ नहीं सकता इन सिविलियन एसेट्स को सिक्योर रखने के लिए भी इंडिया को तालिबान के साथ एंगेज करना चाहिए और सबसे लाश्ट में अगर देखो इंडिया अफगानिस्तान को यूँ ही छोड़ देता है भी तालिबान अब सत्ता में आ गया अब हमारा यहां पर कोई काम नहीं तो ये इंडिया की बहुत बड़ी गलती होगी पास्ट में भी इंडिया ने ऐसी गलतियां की है लेकिन अब इंडिया को आइडिलिजिम के रास्ते पर नहीं चलना चाहिए अगर टाइमली इंडिया ने तालिबान के साथ एंगेज नहीं किया तो ये देश रशिया, इरान, पाकिस्तान, चाइना ये देश अफगानिस्तान की पॉलिटिकल और जियो पॉलिटिकल डेस्टिनी को डिसाइड करेंगे और इंडिया का इसमें कोई रोल नहीं होगा और वैसे भी देखो, इंडिया की गलोबल पावर बनने के अमबिशन्स है इंडो पैसिविक रीजन में आज के समय में इंडिया एक्टिव रोल प्ले कर रहा है लेकिन इंडिया के नेबर हुड में अफगानिस्तान में इतना कुछ होगा और इसमें अगर इंडिया का कोई रोल नहीं होगा तो फिर इंडिया की गलोबल पावर बनने के अमबिशन्स को भी धक्का लगेगा लास्ट में कंकूजन में राइटर 1999 में इंडिया का जो एक प्लेन हाईजैक हुआ था न IC814 आंतकवादियों ने ये प्लेन कंधार में उतारा था और वहाँ पर उस समय तालिबान का रूल था इंडिया कुछ नहीं करसका था इंडिया को मजबूरी में आतकवादियों को छोड़ना पड़ा था होश्टजीज को रिहा करवाने के लिए इवन 90's में कस्मीर में इंसरजेंसी भी इंक्रीज हो गई थी तालिबान जब सत्ता में आया था इवन उससे पहले ही हो गई थी उस समय अफगानिस्तान में इंस्टेबिलिटी थी तो इन चीजों को एवोइड करने के लिए भी इंडिया को तालिबान के साथ एंगीज करना चाहिए खुले मन से करना चाहिए बिना किसी पहला ethical issue recusal से समदित है यानि किसी जज के द्वरा केस के सुनवाई से अपने आपको अलग रखने से समदित है जब भी देखो conflict of interest का question आता है यानि केस में जज के बाइस्ट होने की संभावना पैदा होती है तो जज को उस केस से अपने आपको अलग रख लेना चाहिए और देखो ना सिरफ जज को बाइस्ट होना नहीं चाहिए बल्कि जनता को भी ये लगना चाहिए कि जज जो हैं किसी भी परकार से बाइस्ट नहीं हो सकते समझ गए हैं अगर मौन लिजे जज बाइस्ट नहीं आई लेकिन जनता को लगता है कि जज बाइस्ट है, तो भी जनता का जो ट्रस्ट है, विश्वास है जुडीशी में वो कमजोर होगा ना, और वैसे जज को किसी भी बेस पे बाइस्ट होना ही नहीं चाहिए, जैसे सबी जोuto citizens हैं वो बराबर हैं, किसी भी धरम का हो, किसी भी एथनिक ग्रूप का हो, कुछ भी एकोनमिक बैक्राउंड हो, जज बिना प्रिजुडाइस होके, बिना अपनी सोच को इन्वोल किये, केस का फैसला करेंगे, इसके बाद next issue है compassion and conscience, देखो, वैसे तो जज को फैसला सुनाना होता है, facts के अधार पर तो compassion का सिधा सिधा तो scope नहीं होता, क्यों? क्योंकि अकर judge दया दिखाने लगेंगे, ऐसे तो जिसने अपराद किया है, उसकी family condition भी खराब हो सकती है, लेकिन उसे माफ तो नहीं किया जा सकता, अपराद किया है, लेकिन देखो, सुनवाई के दुरान judge जरूर compassion मेरे साथ जानवरों जैसा वेवार किया जा रहा है, तो ये गलत है, मतलब सुनवाई के दुरान, procedure के दुरान judge जो है, वो compassion जरूर दिखाएंगे, otherwise facts के base पे, objectivity के base पे, लाख ए अधार पर अपना फैसला देंगे, next, public speech, judge का काम होता है, publicly जब देखो वो कोई speech दे, तो वो अपने role और अपनी responsibility का ध्यान रखें, ऐसा नहीं कि judge ने कुछ भी बोल दिया, judge को बहुत ज़ादा ध्यान पूरुवक words का इस्तमाल करना चाहिए, otherwise, कल को वो कोई case की सुनवाई करेंगे, तो parties को ये लग सकता है कि judge के विचार तो ऐसे हैं कि सायद हमारे पक्स में फैसला ना दे, इसके बाद next है family conductor, खुश दिनों पहले देखो, एक ख़बर viral हुई थी, एक judge जो है, सायद आंदर परदे साइकोर्ट में थे, वो अपने family members के साथ, अपनी wife के साथ मार्पीट कर रहे थे, अब देखो किसी judge का family में ही ऐसा वेवार होगा, तो फिर कल को family से समन्द authority नहीं रहेगी ना, जैसे देखो एक normal सी बात है, मालीजे हम daily editorial discuss करते हैं, लेकिन कल को ऐसा हो, कि एक दिन discussion हो, दो दिन की छुट्टी, फिर एक दिन, दो दिन की छुट्टी, और फिर मैं आपको आके बोलूँ, आपको की पढ़ाई में consistency maintain कीजिए, तो आपको लगेगा, रे यार, तुम पहले खुद तो consistent हो लो, फिर हमें से लादो, तो वही बात है, उसके बाद next है public trust, जैस को अपने कारेकाल के दुरान कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए, जिससे जनता का जो trust है, जैस के office में या फिर judiciary में किसी भी परकार से कमजोर हो, ये कुछ principles for ethical conduct of judges हैं, तो बस एक बर इन पर नजर डाल लीजिए, जैस जो हैं, वो independent होगे काम करें, और impartial होगे काम करें, काम में integrity दिखनी भी चाहिए, होनी भी चाहिए, competent and diligence, सभी parties को equally treat करें, प्रोप्राइटी होनी चाहिए काम में, तो ये principles आप लिख सकते हो, ethics में जब question आता है, वैसे बिहेव करना चाहिए, गुजरात हाई कोट ने हाला कि decent जाहिर की थी, इस 16 point के code of conduct पर, तो ये कुछ points हैं, जैसे हर judiciary का जो conduct है, या फिर behavior है, वो ऐसा होना चाहिए, कि जनता को लगे कि judge जो है, वो impartial होगे काम कर रही है, ऐसा कोई काम ना किया जाए, Supreme Court या फिर हाई कोट जोर होती हो, दूसरा point, judge को किसी भी club के office का या फिर कोई भी election नहीं लड़ना चाहिए, सिरफ कानून से सम्मदित कोई association या फिर society है, तो उन association या फिर societies में elective offices पर judge रह सकते हैं, तीसरा, judge देखो जिस court में काम कर रही है, वहाँ पर bar के किसी member के साथ, यानि कोई वकील है, कल को देखो, वही वकील केस लेके जा सकता है, उस judge के सामने, तो फिर तो biasness का खत्रा पैदा हो जाएगा ना, next point, judge देखो, अपने किसी भी immediate family member को, जैसे पती या फिर पतनी है, son, daughter, son-in-law, daughter-in-law, या फिर close relative, इनको allow नहीं करेंगे, अपने सामने appear होने के लिए, वकील के तोर पर, even in family members को case से किसी भी परकार से associate करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, next point, even देखो, जिस court में judge काम कर रही है, अगर उसी court की bar में कोई family member है, तो फिर उस family member को judge का residence इस्तमाल करने की इजाज़त भी नहीं दी जाएगी, next point, judge should practice a degree of aloofness, मतलब judge को एक reserve nature का होना चाहिए, ताकि office की dignity को maintain किया जाज़के, next point, judge ऐसे कोई मामले को नहीं सुनेंगे, जिसमें उनका कोई family member या फिर friend जो है, वो involved हो, मतलब party हो, case अपने family member से समन्दित हो, तो judge उस case की सुनवाई नहीं करेंगे, उस case से अपने आपको अलग कर लेंगे next, judge देखो, किसी भी public debate में enter नहीं करेंगे, और political matters पर अपने views जो है, वो publicly express नहीं करेंगे next, judge देखो, media से बात नहीं करेंगे, उनकी जो judgment है, वही सब कुछ बोलेगी next, judge gift को accept नहीं करेंगे, और family से समन्दित कोई भी hospitality या फिर gift है, उसको तो accept कर लेंगे अब भाई ने भाई को gift किया है, वो अलग बात है, लेकिन इसके अलावा, public से कोई भी gift judge accept नहीं करेंगे next, देखो, अगर किसी judge के company में कुछ shares है ना, तो फिर उस company से समन्दित मामले की सुनवाई judge के दोरा नहीं के जाएगी judge even share market में invest भी नहीं करेंगे, देखो, बहुत बड़ी ताकत होती है, जुड़ी स्री के पास में, मान लिजिये, Supreme Court के किसी judge के पास judge कोई case है, Vodafone से समन्दित, अब Vodafone का, मान लिजिये, share listed है, Indian stock market में judge को तो पता है न, कि फैसला Vodafone के खिलाफ जाना है, या फिर Vodafone के पक्स में जाना है, अगर फैसले के against, judge stock market में invest कर दें, तो वो तो एक घंटे के अंदर-अंदर इतना कमा लेंगे, आपको भी पता है, जैसे ही फैसला आता है, stock के price जो है, वो तो फैसले के अनुसार, या तो बहुत ज़दा बढ़ जाते हैं, या बहुत ज़दा घट जाते हैं, तो इसलिए judges पर रोक होती है, वो share market में invest नहीं कर सकते, even ये भी point सामिल किया गया है, कि judge directly और indirectly किसी परकार के trade और business में भी सामिल नहीं होंगे, next, judge किसी परकार की कोई facility के demand नहीं करेंगे, किसी से, जो facilities judges के लिए available है, वो तो उनका हक है, वो मांग की जा सकती है, otherwise किसी extra facility के demand नहीं की जाएगी किसी से भी, last point ये है, judge को देखो, हमेसा ये ध्यान में रखना चाहिए, कि public उनको देख रही है, उनका जो वेवार है, वो publicly notice किया जा रहा है, इसलिए उनको ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए, जिससे उनकी office की dignity जो है, वो hurt हो, ये सारे points आप लिख सकते हो, अगर Judiciary में ethics से समधित कोई question आता है, next article, OPEC plus में बिखराव से समधित है, आप GS paper 2 के इस topic से article को relate कर सकते हो, ये सारे aspects हम cover करेंगे इस article की discussion में, देखो, basics की बात पहले करते हैं, OPEC क्या है, ये एक cartel है, OPEC plus क्या है, ये भी एक cartel है, OPEC इसका निर्मान तो हुआ था 1960 में, इस में है 13 देश, और ये सारे देश से oil produce करते हैं, लेकिन कुछ और भी देश हैं, जो oil export करते हैं, वो OPEC का part नहीं है, वो OPEC plus का part है, confused हो गए, मैं बताता हूँ, OPEC में कितने हैं, 13 देश, 13 प्लस में 10 और देश, जो oil को export करते हैं, इन 23 देशों को मिला कर बनता है OPEC plus, ये वो 10 देश हैं, जो OPEC का part नहीं है, OPEC plus का part है, ये काटल करता क्या है, देखो काटल मिलके, oil prices त्या करता है, indirectly, मतलब अगर देखो, oil के production कम कर दी जाएगी, इन देशों के दोरा मिलके, जिस चीज़ की demand ज्यादा है, supply कम है, तो उसके rate तो बढ़ेंगे न, तो इस पर मार्केट में, oil के दामों को influence करते हैं, manipulate करते हैं, और अपने interest serve करते हैं, क्योंकि इनको ये लगता है, अगर सभी देश जादा-जादा oil को produce करेंगे, तो एक तो international market में, oil के दाम काफी कम हो जाएंगे, और कल को इनका तेल भी खतम हो जाएगा, फिर ये क्या करेंगे, इसल तो negotiations चली, UAE, Saudi Arabia, Russia, इन सब के बीच, तो UAE अब मान गया है, पहले UAE की सिकायत ये थी, कि हमारा quota कम है, और इसलिए, या तो आप हमारा quota increase कीजिए, अदरवाइस हम इस OPEC से बाहर आ जाएंगे, तो अब agreement में ये तैह हुआ है, कि इनकी जो baseline है, UAE के quota की, वो increase कर दी गई ह मतलब इनका quota ज़्यादा बढ़ गया है, अब ये ज़्यादा oil produce कर सकेंगे, अब OPEC प्लस जो countries है, वो एक दिन में 4 लाख barrel ज़्यादा oil produce करेंगे, तो उमीद ये है, oil के दाम कम हो सकते हैं, इंडिया, चाइना जैसे देशों की सिकायत ये थी, कि भाया, आपके पास oil है, तो कम से कम ऐसा नहीं न, कि बहुत कम आप produce करो, और international market में oil के दाम इतने ज़्यादा बढ़ गए, कुछ तो आप developing countries का भी ख्याल रखो न, तो international market में crude oil के दाम कम होते हैं, तो इंडिया को फाइदा होगा, वैसे writer ये बोलते हैं, UAE और Saudi Arabia, ये तो बहुत घनिष्ट मित्र ह हुआ करते थे, ally थे, लेकिन पिछले कुछ मेहनों में इन दोनों के बीच में भी tensions create हुई हैं, जिसकी वज़े से UAE ने धंकी दी थी, कि हम OPEC Plus से और OPEC से बाहर आ सकते हैं, tensions की वज़े क्या है, एक तो देखो, Saudi Arabia को ये रखता है, कि हम से पूरी तरह से consult किये बिना UAE न लिए हैं, ये बात Saudi Arabia को अच्छी नहीं लगी, दूसरा, Yemen में जो वार चल रहा था, उसमें UAE की forces भी लड़ रही थी, Saudi Arabia के साथ मिलके, लेकिन UAE ने अपनी forces को वापस मिला लिया, बुला लिया, ये बात Saudi Arabia को अच्छी नहीं लगी, तीसरा, Saudi Arabia ने क्या किया, अभी हाल फि तो member countries से जो माल इंपोर्ट किया जाता है न, उस पर tariff increase कर दिया, कौन सी firms पर, उन firms पर tariff increase कर दिया, जिसमें 25% से कम locals काम कर रही हैं, अब देखो, जातर ऐसी firms UAE में हैं, जहां पर migrants की population ज़्यादा है, तो UAE को लगता है कि हमको सबसे ज़्यादा नुकसान होगा, Saudi Arabia के इ किसी भी member countries से जो माल इंपोर्ट किया जाता है, अगर वो माल manufacture किया गया है, उस firm के द्वारा, जिसमें 25% से कम local हैं, तो उस पर tariff ज़्यादा लगेगा, इससे नुकसान ज़्यादा किसको होगा, UAE को, क्योंकि migrant की population ज़्यादा कहां पे है, UAE में, तो यह जो tensions है, UAE और सा OPEC Plus से बाहर आ जाएंगे, उसका एक रीजन, साथ रिष्टो का खराब होना भी थाम, वैसे देखो, अगर यह OPEC तूटता है, कतर OPEC से बाहर गया था, कुछ समय पहले, कतर के जाने से इतना फरक नहीं पड़ा, लेकिन UAE बाहर आ जाता, तो बहुत फरक पड़ता OPEC प जाएगी, इंडिया सस्ता OIL इंपोर्ट कर सकेगा, इंडिया को इससे फाइडा होगा, लेकिन देखो, एक दूसरा पक्स भी है, अगर OIL के दाम बहुत जादा कम हो जाते हैं, तो फिर इससे इंडिया को नुक्सान होगा, क्योंकि इन देशों की जो वेस्ट एशिया के कं इनकी एकोनमिक विवस्ता पूरी तरह से चर्मरा जाएगी, और आपको पता है, हमारे देश में बहुत से लोग गए हुए हैं, वेस्टेशन कंट्रीज में काम करने के लिए, इंडिया को रेमिटेंस मिलती हैं, वो सारे वापस इंडिया में आ जाएंगे, एक तरफ इंड देशी करोना में एकोनमिक, मेस्टेशन किष्टेशन का जाएंगे चर्फ जाएंगे, एकोन Curtis'।